हाय एवरीवन, सो ये वाली वीडियो होने वाली है एक detail video on TCS results. और आजकल मैं देख रहा हूँ काफ़ी सारी थ्योरीज बन रही है कि tcs में ऐसा है वैसा है, जबकि जो मैं बात करूंगा बिल्कुल स्ट्रेट बात करूंगा ऑन the point, जो स्टूडेंट से फीडबैक मिला है उसके ऊपर, ना कि कुछ भी मन से बोल दिया वो चीज़ हम कुछ भी डिस्कस नहीं करेंगे, बट जो स्टूडेंट्स ने बताया है, जो चल रहा है उस चीज़ को डिस्कस करना चाहता हूँ। डिटेल्ड वीडियो होने वाली है tcs result के ऊपर, सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो सबसे बड़ा फीडबैक है वो है TCS rejection आफ्टर एमआर। अब ये देखो चल क्या रहा है, थोड़ा सा ध्यान से समझते जाना और हम पूरी जो रिजल्ट की प्रक्रिया है उसके बारे में समझने वाले हैं। So the first important point is TCS rejection after MR. अब ये हो क्या रहा है, अब देखो काफी सारे कैंडिडेट्स ने बोला है, खासकर ये हो रहा है डिजिटल एंड प्राइम में। डिजिटल और प्राइम ये जो दो जॉब रोल हैं इसमें उनको आफ्टर the interview, जिसमें आपका टीआर और एमआर होता है एक साथ, और उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ी देर वेट करने के बाद जनरली एचआर कॉल करते हैं फॉर the HR interviews, ठीक है। सो ये आपके एक जो टोटल आपकी जो प्रोसेस चल रही है इसके अनुसार यहाँ पर हो क्या रहा है ना, टीआर प्लस एमआर जब आपका कंप्लीट हो रहा है उसके बाद यहाँ पर कैंडिडेट्स को रिजेक्ट कर दिया गया है काफी जगह पर। अब काफी लोग जिनको रिजेक्शन नहीं मिला होगा उनको तो खुशी हो रही होगी, चलो ठीक है हम तो रिजेक्ट नहीं हुए, बट काफी सारे और कैंडिडेट्स को यहाँ पर रिजेक्शन देखने को मिला। What is this on spot rejection? देखो पहली बात, कोई tcs में कितना भी दिमाग लगा ले कि tcs में आपका इंटरव्यू अच्छा नहीं गया या ऐसा नहीं हुआ वैसा नहीं हुआ, शायद आपकी कम्युनिकेशन अच्छी नहीं होगी, but the biggest factor in TCS is I would say the 60% is luck and relation with your college also matters. ठीक है, आपका जो कॉलेज है उससे जो tcs है उसको कितने बच्चे रिक्रूट करते हैं, एक पार्टनरशिप भी रहती है, वो भी एक मैटर करता है, ठीक है। And 60% is a luck obviously, 40% is your answers and only depends upon the interview. पहली बात तो इसके जो रिजल्ट इवैल्यूएशन है इसमें कोई भी स्कोर से कुछ मैटर नहीं है, जो भी आपने tcs एनक्यूटी में दिया था आपका tcs एनक्यूटी का स्कोर इसमें बिल्कुल मैटर नहीं करेगा। टोटली डिपेंडिंग अपॉन के आपका इंटरव्यू पैनल कैसा है, वो किस माइंडसेट से आया है। The mindset is very important. काफी सारे इंटरव्यूज में ऐसा हो, हो रहा है कि जो टेक्निकल इंटरव्यू वो लोग लेना ही नहीं चाह रहे। पहला एक क्वेश्चन पूछा, अब एक क्वेश्चन हो सकता है कि कैंडिडेट ने गलत आंसर दे दिया हो, उसके बाद वहीं पर रिजेक्ट कर दे रहे हैं एक क्वेश्चन पूछ के। और ये हुआ है डिजिटल में, मतलब पहला ही क्वेश्चन पूछ लिया, कोडिंग क्वेश्चन या कोई पजल बेस्ड क्वेश्चन पूछ लिया, उसके बाद आंसर नहीं दे पाए तो पहला क्वेश्चन पूछ के ही रिजेक्ट कर दिया। तो this is the not proper way first of all, मतलब मुझे नहीं लगता ये प्रॉपर वे, आप एटलीस्ट पूरा इंटरव्यूज लीजिए। बट uh, मतलब ऐसा क्यों हो रहा है उसका मैं आपको रीजन बताता हूँ। The biggest reason is कि tcs में इंटरव्यू देने के लिए कैंडिडेट्स काफी सारे हैं। uh, आप ये मान के चलो कि अराउंड इसमें एक लाख प्लस कैंडिडेट्स तो होंगे जिनके इंटरव्यूज हैं, ठीक है। Now the biggest part is जो एक लाख प्लस यहाँ पर कैंडिडेट्स हैं जिनके इंटरव्यूज होने हैं, सो they are, तो एमआर और एचआर या टीआर में क्या हो रहा है, so they are trying to reduce their work and उनको अगर ऐसा थोड़ा भी थोड़ा सा इधर उधर लग रहा है तो उनके लिए चीज ज्यादा मैटर नहीं कर रही है।
They are rejecting on spot basis, ठीक है। जिसमें फर्स्ट ऑफ ऑल एक फीडबैक जो और है वो ये है कि जो एचआर है, एचआर खासकर ज्यादातर कैंडिडेट्स के साथ मतलब उतना पोलाइट बिहेवियर नहीं है। The behaviour which HR is showing is something कि हाँ यार मतलब अगर उनको रिजेक्ट करना है तो वो रिजेक्ट कर ही देंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर एक लक बहुत बड़ा काम कर रहा है कि आपको इंटरव्यू पैनल कैसा एलोकेट हो रहा है। कई लोगों के अच्छे परफॉर्मेंस भी हैं बट उनको रिजेक्ट कर दिया जा रहा है आफ्टर एमआर, ठीक है। So this is the one point कि कई लोगों को तो ऑन स्पॉट रिजल्ट मिल ही गया कि वो इंटरव्यू देने गए, इंटरव्यू देने के बाद यहाँ पर ऑन स्पॉट रिजेक्शन मिल गया आफ्टर एमआर। बहुत सारी इनफाइनाइट पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं कि किस माइंडसेट से आए हैं, क्या कॉलेज है, या फिर कहीं परफॉर्मेंस में दिक्कत है, किसी भी चीज के बेसिस पे हो सकता है। I can not guarantee on that, but yes this is happening. जो चीज हो रही है उसके बारे में बात करेंगे। Then the next thing is the TCS result announcement. So देखो TCS result अनाउंसमेंट के अगर बारे में बात करें, सो TCS result का जो अनाउंसमेंट है वो जनरली यहाँ पर जून जुलाई से होना स्टार्ट हो जाएगा। First of all the thing is के काफी लोग यहाँ पर वेट कर रहे हैं फॉर द इंटरव्यूज अभी भी, ठीक है। जैसे आपको इंटरव्यूज रिसीव हुए थे, ठीक है, अभी आप लोग जैसे वेट कर रहे हैं, मोस्टली स्टेट पर डिपेंड कर रहा है। जैसे अगर आप देखोगे ना तो एमपी से अभी काफी कम बच्चों को इंटरव्यू आए हैं, एमपी से नहीं आए ऑलमोस्ट, यूपी से भी काफी बच्चों को कम आए हैं, ठीक है। सो अभी जो एमपी यूपी है, दिल्ली साइड है, यहाँ पर अभी जो इंटरव्यूज हैं वो अभी कम कंडक्ट कराए गए हैं, मोस्टली आपके स्टेट के बेसिस पे हो रहा है। सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया से यहाँ पर थोड़े इंटरव्यूज ज्यादा आ गए हैं, ठीक है। नॉट टॉकिंग अबाउट जैसे आपको इंटरव्यूज आए, मतलब अलग अलग एचआर से सबको मेल्स रिसीव हुए थे, जिसमें गूगल फॉर्म्स थे या फिर आपका जो इंटरव्यू की डेट थी वो अलग अलग तरीके से आपको मेल्स रिसीव हुए थे, राइट। जो इंटरव्यू रिजल्ट है वो भी ऐसे ही होने वाला है। फर्स्ट ऑफ ऑल एक साथ क्या इंटरव्यू रिजल्ट आएंगे, चांसेस काफी कम लग रहे हैं इस चीज के कि एक साथ इंटरव्यू आएंगे, बिकॉज जो इंटरव्यू है वो जो प्रोसेस है काफी ज्यादा स्ट्रेच हो रही है, काफी लंबी चलेगी। जैसा मैंने आपको बताया था, मेरे हिसाब से मोस्टली जो इंटरव्यूज हैं वो जुलाई के एंड तक एंड हो पाएंगे, ठीक है, काफी टाइम है अभी। एंड रिजल्ट मेरे हिसाब से जल्दी आना स्टार्ट हो जाएंगे फ्रॉम जुलाई ओनली। सो जो प्रोसेस है आपकी वो यहाँ पर जो रिजल्ट वाली प्रोसेस है वो भी कुछ इसी प्रकार से होगी जैसे कि इंटरव्यू की प्रोसेस हुई थी कि सभी डिफरेंट डिफरेंट लोगों को यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट मेल्स रिसीव हुए फ्रॉम डिफरेंट डिफरेंट एचआरस, ठीक है। This will be the process, the whole process, जिसमें आपको इंटरव्यूज रिजल्ट भी डेफिनेटली देखने को मिलेंगे। नाउ क्या चांसेस है, क्या अच्छे खासे बच्चों का सिलेक्शन होने वाला है? तो यस, काफी अच्छे खासे बच्चों का सिलेक्शन होने वाला है, this is also true, but ये लक पर डिपेंड ज्यादा कर रहा है, प्लस कॉलेज पर भी डिपेंड कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर दो तीन चीजें आपको बताना चाहता हूँ जो कि फैक्चुअल हैं, और वैसे ही मतलब हो सकता है कि आप लोगों को सुन के ऐसा लगे कि क्या कह दिया, बट ये फैक्चुअल है, इसमें कोई भी चीज गलत नहीं है। जो tcs का प्राइम रोल है, भले ही वो टीयर टी, टीयर थ्री का इंटरव्यू कर लें, but they will prefer tier one और टीयर टू कैंडिडेट्स, ठीक है। क्योंकि अगर आप प्राइम रोल की शॉर्टलिस्टिंग भी देखोगे ना, मैंने बहुत सारे मॉक इंटरव्यू किए, सो उसमें क्या किया है इन लोगों ने, प्राइम रोल की शॉर्टलिस्टिंग में मोस्टली प्रेफर किया है अपर टीयर वाले कॉलेजेस को, ठीक है। और अब आप बोलोगे नहीं मेरा तो टीयर थ्री है, मेरा तो आ गया, अरे थोड़े बहुत केसेस तो हर जगह होते हैं, बट मैं आपको एक जनरल बता रहा हूँ, जनरल में अपर टीयर वालों को फेवर किया गया है फॉर प्राइम। ऑल्सो जिनके पास कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट्स हैं लाइक एम एल डी एल, ठीक है, मैं तो बहुत सारे रेज्यूम्स देखे, सो उन लोगों को प्रेफर यहाँ पर किया गया है। सो ये एक तो फैक्टर रहा है यहाँ पर, ठीक है, अ, tcs prime के लिए। tcs digital जो है, और प्लस इंटरव्यू तो आपका अच्छा होना ही चाहिए। tcs digital एक कॉमन इंटरव्यू है, नॉर्मल टीयर थ्री वाले का भी सिलेक्शन इसमें प्रेफर किया जा सकता है, बट यहाँ पर जो चीज है वो यहाँ पर टोटली जैसा मैंने आपको बताया चल रही है लक प्लस योर परफॉर्मेंस के ऊपर। अगर आपका डिसेंट इंटरव्यू जा रहा है, प्लस यहाँ पर आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बोलने जा रहा हूँ, जो आपका टीआर प्लस एमआर का जो आपका इंटरव्यू है उसके बाद जो आपका फीडबैक है वो एचआर को जाता है। अब डिपेंडिंग अपॉन के एचआर ने आपसे कैसे बात करी, ये भी एक बड़ा फैक्टर है। अगर एचआर ने आपसे ढंग से बात करी, पोलाइट था, सब कुछ चीज ठीक गई, सिलेक्शन बन सकता है, क्योंकि जो फाइनल फीडबैक है वो एचआर को जाता है और एचआर यहाँ पर ऑफर लेटर्स रोल आउट करते हैं, ठीक है। सो ये भी एक काफी बड़ा फैक्टर बन सकता है। तो tcs digital में आपका डिसेंट परफॉर्मेंस प्लस अगर आपका लक अच्छा था, प्लस कॉलेज से आपके अगर रिलेशन tcs के ठीक ठाक है, that will be a good point for you for selection. Talking about tcs ninja, देखो tcs ninja में दो तीन चीजें हैं। अगर आपको डायरेक्ट tcs ninja का यहाँ पर इंटरव्यू आया था, ठीक है, और अगर आपकी परफॉर्मेंस में थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो गई है, आप रिजेक्टेड हो सकते हो, बहुत स्ट्रॉन्ग चांस है, क्योंकि उसका रीजन है tcs ने काफी जितने बच्चों का डिजिटल के लिए इंटरव्यू किया है, बहुत सारे बच्चों का tcs digital के लिए इंटरव्यू किया है, एचआर ने वहीं पे बोला if we offer you ninja role, क्योंकि वो लोग मतलब tcs digital से डिग्रेड कर कर निंजा में काफी लोगों को लाने वाले हैं। सो जो निंजा की पोजीशन है वो डिग्रेड कर कर फ्रॉम tcs digital ज्यादा बढ़ेगी, क्योंकि इससे साफ साफ एक चीज पता पड़ती है, क्योंकि इस बार tcs ninja के लिए जो इंटरव्यूज थे वो कम आए थे, tcs digital के लिए जो इंटरव्यूज थे वो ज्यादा आए थे। द बेसिक पार्ट इज कि भाई हम tcs digital का इंटरव्यू लेंगे और अगर थोड़ा बहुत परफॉर्मेंस ऊपर नीचे लगा तो निंजा में डिग्रेड कर देंगे। अगर आपका निंजा में थोड़ी भी ऊपर नीचे होती है तो यहाँ से तो आपको सीधे रिजेक्शन मिलेगा। तो tcs digital वाले हैं उनको एक चांस है कि अगर आपका परफॉर्मेंस थोड़ा बहुत गड़बड़ हुआ है तो you will be degraded to TCS ninja, ठीक है। और इन तीनों पोजीशन के बारे में तो अब हमने बात कर ही ली है, बट अब और आगे बढ़ते हैं। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। So TCS results depends upon, देखो सीधे सीधे आपको कुछ फैक्टर्स बताता हूँ कि tcs का रिजल्ट किन चीजों पे बेस होगा।
पहली चीज इंटरव्यू पैनल। काफी बच्चों को काफी इंटरव्यू पैनल काफी खराब मिल रहे हैं, मतलब सुनना ही नहीं चाह रहे, इंटरव्यू नहीं लिया, एक क्वेश्चन पूछ के बाहर कर दिया। सो इंटरव्यू पैनल काफी बड़ा फैक्टर है। दूसरा फैक्टर है लक, काफी बड़ा फैक्टर है। तीसरी डेफिनेटली तीसरी पोजीशन पे आएगी आपकी परफॉर्मेंस। चौथे पे आता है आपके कॉलेज रिलेशंस, और यहां पर एक आप फैक्टर और बोल सकते हो lastly, your resume and your tier of college. मानो या ना मानो बट इस चीज को प्रेफर किया जाएगा, बिकॉज मैंने tcs की जो एनक्यूटी है उसकी शॉर्टलिस्टिंग अच्छे से देख ली है, ट्रांसपेरेंसी नहीं है उसमें। जिन बच्चों ने एक क्वेश्चन भी किया है कोडिंग का उनको प्राइम मिल गया, जिनने दो भी क्वेश्चन कर लिए उनको डिजिटली मिला। बिकॉज प्राइम वाले में क्या हुआ था, उनका कॉलेज हायर कैटेगरी था, का था, एनआईटी था या आईआईटी था, जो भी हो, आईआईटी वाले बच्चे भी देखे मैंने इसमें। सो, उनको कम क्वेश्चन करके हुए भी प्रेफर कर दिया tcs prime पर। तो मानो या ना मानो टीयर ऑफ कॉलेज आपका मैटर करेगा, रेज्यूम मैटर करेगा, कॉलेज परफॉर्मेंस, आपके कॉलेज के साथ परफॉर्मेंस कैसी है tcs की वो आपकी मैटर करेगी, इंडिविजुअल परफॉर्मेंस मैटर करेगी, आपका लक कैसा है वो मैटर करेगा, tcs का इंटरव्यू पैनल यहाँ पर मैटर करने वाला है, ठीक है। देन और आगे बढ़ते हैं और आगे हम बात करने वाले हैं लास्ट पॉइंट के बारे में, what is going on with the process. So देखो अभी आप ये मान सकते हो कि अराउंड यहाँ पर 50 टू 60% स्टूडेंट्स का यहाँ पर इंटरव्यू हो चुका है। अभी कुछ 30-40% बच्चे हैं जो अभी भी बचे हैं, 30 टू 40% बच्चे अराउंड हैं जिनको अभी भी इंटरव्यू के लिए वेट है, इंटरव्यू डेट नहीं आई, आ जाएगी इंटरव्यू डेट, टेंशन लेने की बात नहीं है। What's going on the process is, luck यहाँ पर मैटर कर रहा है जैसे मैंने बताया। एक चीज जो और है वो ये है, tcs के जो मॉर्निंग के इंटरव्यूज हैं वो तब भी थोड़े ठीक हो रहे हैं, जिन लोगों के इवनिंग में इंटरव्यूज आ रहे हैं मेजरली लोगों के साथ चीज सही नहीं है, वो लोग जल्दी चीजें क्लोज करने की कोशिश कर रहे हैं। So this one is also a factor. And what's going on the process is, सबसे पहले जब आपने इंटरव्यू दिया, सीधी सीधी क्लैरिटी की बात है, अगर आपने प्राइम का इंटरव्यू दिया है, ठीक है, अगर काफी अच्छा हुआ, बहुत ही ज्यादा अच्छा देना पड़ेगा प्राइम का इंटरव्यू। काफी यूट्यूब चैनल ने बताया था अरे इतना कुछ ज्यादा डिफिकल्ट नहीं होता, मैंने सीधे बोला था प्राइम का इंटरव्यू डिफिकल्ट होता है। दूसरी बात, प्राइम के इंटरव्यू में डिफिकल्टी से ज्यादा एक चीज इंपॉर्टेंट है, परफॉर्मेंस कैसा। ओनली 1% कैंडिडेट सिलेक्ट करती है tcs prime के लिए। It is not a easy job to crack TCS prime, it is very very difficult. Okay, so भले ही अच्छा भी गया हो interview, only 1 to 2% overall evaluation के बाद, सारी चीजें देखने के बाद, आपका कॉलेज कैसा है, आपका परफॉर्मेंस कैसी है, रेज्यूमे, आपको एवेल्युएट किया जाएगा for TCS prime. TCS digital, ठीक है, tcs digital में पहली बात तो प्राइम वालों को डिग्रेड किया जाएगा जो लोग प्राइम में ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाए। सो, दो कंपटीशन होंगे, पहला तो tcs prime के रिजेक्टेड कैंडिडेट से प्लस जिन लोगों ने डिजिटल का इंटरव्यू दिया है वो। अब जो tcs digital में रिजेक्ट होंगे उनको भी यहाँ पर tcs ninja का ऑफर दिया जाएगा, है ना। सो, tcs digital के लिए भी यहाँ पे जो आपका परफॉर्मेंस है वो अच्छा होना चाहिए, प्लस आपका एक थोड़ा सा कॉलेज का टीयर और आपका परफॉर्मेंस और आपका लक प्लस आपका रेज्यूम वर्क करेगा। tcs ninja सबसे अनलकी है, थोड़ा भी अगर इसमें गड़बड़ मिली, क्योंकि tcs digital वालों को भी इसमें डिग्रेड किया जा रहा है, और अगर आपका केवल इंडिविजुअल tcs ninja का इंटरव्यू था देन आप गए, अगर आपका परफॉर्मेंस थोड़ा बहुत भी हिला। So this will be the results. Now talking about the timelines, July onboard, July ongoing में यहाँ पर उम्मीद है कि यहाँ पर tcs के रिजल्ट्स रोल आउट होना चालू हो जाएंगे फेज वाइज, जैसे कि इंटरव्यूज गए सबको अलग अलग। So depending upon the results देखते हैं क्या कैसा रहेगा। ये कंप्लीट एनालिसिस मैंने आपके लिए किया है tcs results के लिए। आई होप आपको पसंद आया होगा। Thank you so much for watching this video.